आज हम लोग एक काफ़ी बेहतरीन कंपनी के ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं, तो बने रहिएगा वीडियो में आखिरी तक। और हाँ, वीडियो अगर आपको आखिरी में अच्छा लगता है प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर करें अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। अगर यहाँ पे आप नज़र डालते हैं रिटर्न के ऊपर तो सबसे बेहतरीन रिटर्न आपको थ्री इयर्स में मिले हैं 261% के आसपास। चाहे आप किसी भी टाइम फ्रेम की बात करें, हर एक टाइम फ्रेम में जो रिटर्न रहे हैं वो आपके अच्छे देखने को मिले हैं। साथ ही साथ ऐसे ही कुछ पैरामीटर्स के ऊपर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। यहाँ अगर बात करते हैं कंपनी के कैश फ्लो के ऊपर तो कंपनी के पास अच्छे खासे अमाउंट में कैश अवेलेबल है 487.89 करोड़। तो कंपनी के पास जो डेट है या फिर कंपनी के ऊपर जो डेट है वो कहीं ना कहीं आपके कैश फ्लो से बहुत नीचे के अमाउंट में आपको नज़र आ रहे हैं, 91.87 करोड़ के लगभग। साथ ही साथ यहाँ पर अगर कंपनी के वैल्यूएशन या फिर स्टॉक के वैल्यूएशन की बात करें, ईपीएस काफ़ी स्ट्रॉन्ग नज़र आएंगे, डिविडेंड यील्ड परसेंटेज भी जो है वो काफ़ी बेहतरीन आपको नज़र आए हैं। इंडस्ट्री पी और स्टॉक पी में अगर कंपेयर करें तो ये एक आपके फेयरली वैल्यूड शेयर आपको आप या कह सकते हैं कि आपको ये मिलने वाला है। साथ ही साथ कुछ और पैरामीटर्स हैं जिसकी बात करें तो यहाँ पर एनालिस्ट के एस्टिमेट की बात करते हैं, 65% एनालिस्ट फिलहाल आपको बाइंग की रेटिंग प्रोवाइड करते हुए नजर आ रहे हैं। तो जो भी डिसीजन है आप बाकी पूरा वीडियो देखने के बाद अपने डिसीजंस बना सकते हैं। साथ ही 12% एनालिस्ट का ये कहना है कि आप चाहें तो आप इसमें प्रॉफिट बुकिंग करके आप एग्जिट कर सकते हैं। साथ ही 23% एनालिस्ट का कहना है कि आप चाहें तो आप यहाँ से होल्ड करके थोड़े और लंबे समय के लिए रख सकते हैं। अब बात करते हैं आज के कंपनी के बिजनेस पोर्टफोलियो के बारे में। उसके थोड़े से हम लोग बात करेंगे कि कंपनी क्या करती है, किस तरीके से कंपनी आपको आगे बढ़ती हुई नजर आई है। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। आज की जो कंपनी है वो है आपके polycab, जो आपके as a number one market leader रहे हैं वायर्स एंड केबल्स इंडस्ट्री में, जहां से आप देखेंगे 22 टू 24% जो शेयर है वो आपके ऑर्गेनाइज्ड मार्केट से आते हैं। पैन इंडिया इनके नेटवर्क है जहां पर 4600 plus dealers and distributors available हैं। और साथ ही इनके रिटेल आउटलेट्स की बात करें टू लाख फाइव थाउजेंड प्लस के आसपास रिटेल आउटलेट इनके अवेलेबल हैं। साथ ही ये आपके काफ़ी ज़्यादा fast growing F M E G brand company है। और साथ ही अगर इनके फाइव इयर्स के सी ए जी आर की बात करें तो थर्टी परसेंट के आसपास है। इनके मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ की बात करेंगे ट्वेंटी थ्री फैसिलिटीज़ इनके अवेलेबल हैं इन फोर लोकेशंस। और साथ ही साथ काफ़ी ज़्यादा इनके आप यहाँ देखते देख सकते हैं जो मैनेजमेंट है उनकी बैंडविड्थ काफ़ी स्ट्रॉन्ग आपको देखने को मिली है। तो ऐसे ही कुछ और पैरामीटर्स हैं, उसके लिए वीडियो आखिरी तक ज़रूर देखें। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं एज अ मार्केट लीडर ये जिस तरीके से वायर्स एंड केबल इंडस्ट्री में काम करते हुए नजर आ रहे हैं, तो यहाँ पर ये डाइवर्स पोर्टफोलियो में अपने सर्विसेज प्रोवाइड करते हुए नजर आते हैं। पावर केबल हो गए, ऑप्टिक फाइबर जो केबल्स होते हैं वो हैं, बिल्डिंग वायर्स हैं, साथ ही साथ control cables, instrumentation cables, flexible wires, solar cable and other cables. तो ऐसे ही आपको नंबर्स ऑफ जो आप कह सकते हैं प्रोडक्ट आपको मैन्युफैक्चर करते हुए नजर आ रहे हैं, जहां से वेरियस टाइप के आपके वायर्स एंड केबल में काम करते हुए दिखेंगे। साथ ही इनके जो कस्टमर बेस रहे हैं वो आपके वेरियस इंडस्ट्रीज से बिलोंग करते हैं, जैसे कि पावर हो गए, oil and gas, construction, IT park, infrastructure, agriculture. जहाँ जहाँ भी आप अगर इसमें नज़र दौड़ाते हैं आपको हर एक इंडस्ट्री में ये कंपनी सर्व करती हुई नज़र आ रही है अपने प्रोडक्ट के साथ। साथ ही यहाँ पे अगर हम लोग इसमें सेगमेंट वाइज अगर ओवरव्यू जानने की कोशिश करते हैं तो 87% इनके जो सेगमेंट है वहाँ पे आप देखेंगे वायर्स एंड केबल का केबल की तरफ इंक्लाइंड इनका ज़्यादा है। और इनके अगर हम लोग रेवेन्यू की बात करें एफ वाई ट्वेंटी टू के जो टोटल रेवेन्यूज़ निकल के आए हैं वो है one lakh twenty two thousand four hundred and fifty million के आसपास। वहीं टेन परसेंट जो इनके रेवेन्यूज़ जनरेट होते हैं वो आपके F M E G product से होते हैं, फास्ट मूविंग इलेक्ट्रिकल गुड्स से। बाकी जो थ्री परसेंट है वो कॉपर और जितने भी अदर आपके प्रोडक्ट्स हैं वहाँ से इनके आपको रेवेन्यू जनरेट होते हुए नज़र आ रहे हैं। साथ ही साथ इनके जो पैन इंडिया डिस्ट्रीब्यूशन की हम लोगों ने बात की थी तो यहाँ से आपको कुछ चीज़ें हमने ऑलरेडी डिस्कस की है, जैसे कि जो ये आ, इनके जो ऑथराइज्ड डीलर जैसे हैं या फिर जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं इनके ऊपर बात की है, रिटेल आउटलेट्स के ऊपर बात की है कि टू लाख के आसपास इनके पास आपको रिटेल आउटलेट्स नज़र आ रहे हैं। अब वहीं अगर हम लोग देखें हैं देखते हैं बाय प्रोडक्ट इनके किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन रहे हैं, तो कॉमन की बात करें twenty five percent, twenty one percent इनके वायर्स एंड केबल के रहे हैं एंड फिफ्टी फोर परसेंट जो डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क चैनल है या फिर जिस तरीके से इनके ऊपर काम चल रहा है वो फिफ्टी फोर परसेंट आपके एफ एम ई जी से नज़र आ रहे हैं। बाय ज्योग्राफी की बात करते हैं अगर यहाँ पर, तो ज्योग्राफी में आप देखेंगे सबसे ज़्यादा जो नंबर्स आपके निकल के आ रहे हैं वो साउथ की तरफ से आ रहे हैं। अब अगर हम लोग इनके जो pan India distribution network channels हैं उसके ऊपर बात करें तो कुछ चीज़ें हमने, कुछ पैरामीटर्स हमने ऑलरेडी डिस्कस की है, जैसे कि जो इनके ऑथोराइज्ड डीलर्स या डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं वो हैं आपके फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड प्लस। वहीं रिटेल आउटलेट्स की बात भी हमने की है ऑलरेडी। अब अगर यहाँ पे हम लोग बाय प्रोडक्ट जो इनके डिस्ट्रीब्यूटर्स एंड जो इनके डीलर्स हैं ऑथोराइज्ड उनके बारे में बात करें तो यहाँ आप देखेंगे ट्वेंटी फाइव परसेंट जो इनके डीलर्स हैं वो आपको काम करते हुए नजर आ रहे हैं कॉमन आपके सेगमेंट में या फिर कॉमन प्रोडक्ट्स में। वहीं वायर्स एंड केबल प्रोडक्ट की बात करते हैं या सेगमेंट की बात करते हैं तो यहाँ पर इनके ट्वेंटी वन परसेंट जो इनके ऑथराइज्ड एंड डिस्ट्रीब्यूटर्स जो है, ऑथराइज्ड डीलर्स एंड डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं वो यहाँ पे फोकस्ड है। बाकी फिफ्टी फोर परसेंट जो इनके बाकी डीलर्स या डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं वो आपको एफ एम ई जी में ज़्यादा एक्टिव नज़र आएंगे।
ज्योग्राफी वाइज अगर बात करते हैं तो यहाँ पर स्प्लिट अगर देखते हैं ऑथराइज्ड डीलर एंड डिस्ट्रीब्यूटर्स के, तो मैक्सिमम नंबर्स जो हैं वो आपके साउथ से निकल के आ रहे हैं, देन आपके नॉर्थ, उसके बाद आपके वेस्ट एंड ईस्ट से आपको मोस्टली सिमिलर नंबर्स नज़र आएंगे, जैसे कि 23% का यहाँ पे आपको स्प्लिट देखने को मिला है। तो आई होप यहाँ तक आपको वीडियो अच्छा लगा है या फिर चीज़ें जो हैं वो समझ आ रही है। अगर आपको स्टिल कोई डाउट लगता है आखिरी में वीडियो के, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरीज के थ्रू अपने जो भी क्वेश्चंस हैं वो आप हमें पूछ सकते हैं। नेक्स्ट बात करें इनके जो कस्टमर्स रहे हैं, जैसा कि हमने देखा था कि वेरियस इंडस्ट्रीज से इनके जो कस्टमर है, जो क्लाइंट है वो आपके बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पर आपके जो कस्टमर्स हैं, टॉप कस्टमर्स की बात करें तो 5% के रेवेन्यू जो है वो जो है वो आपके टॉप कस्टमर्स से आते हैं। वहीं टॉप 5 कस्टमर्स की बात करें तो 12% का रेवेन्यू यहाँ से जनरेट होता है। टॉप 10 कस्टमर्स से इनके 20% का रेवेन्यू जनरेट होता हुआ नजर आता है। बाकी जो रेस्ट ऑफ द 80% है वो इनके रेवेन्यू जनरेट होते हैं रेस्ट ऑफ द कस्टमर्स से। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं रेवेन्यू फ्रॉम आउटसाइड इंडिया। तो इनके जो रेवेन्यू रहे हैं आउटसाइड इंडिया वो आपको थोड़े घटते हुए नजर आए हैं परसेंटेज वाइज। यहाँ पे हम लोग टोटल रेवेन्यू की बात कर रहे हैं, तो जहाँ पर एफ वाई ट्वेंटी ट्वेंटी में 12.4% हुआ करता था ओवरऑल इनका स्प्लिट जो इंडिया से इनके रेवेन्यू जनरेट हो रहे थे वो आपको थोड़े से घटते हुए नजर आ रहे हैं 8.5 से लेके 7.6 तक। और वहीं पर इनके जो क्लाइंट्स हैं वो आपके रिलायंस हो गए, ऑयल एंड गैस हैं, या फिर इंडियन ऑयल की बात करें, O N G C, Vedanta, J S W, तो ऐसे आपके काफ़ी बड़े-बड़े क्लाइंट इनके साथ आपको काम करते हुए नजर आ रहे हैं। इनके, इन सारे क्लाइंट को ये अपने सर्विसेज प्रोवाइड करते हुए नजर आ रहे हैं अपने प्रोडक्ट के थ्रू। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं जो इनके मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ की जो हमने बात की, तो इन हाउस जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ हैं इनके चार जगहों पर आपको नज़र आएंगे, जैसे कि आपके हलोल है, नासिक है, तो ऐसे जगहों पे इनके आपको जो इन हाउस मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स हैं वो देखने को मिले हैं। अब हलोल की बात करते हैं तो यहाँ से इनके फ़ैन मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स आपके एक्टिव नज़र आएंगे। नासिक की बात करें तो यहाँ पर आपके केबल सी सी वी लाइन नज़र आते हैं। तो ये हो गए इनके टोटल जो इन हाउस मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स रहे हैं उनके बारे में डिस्कशन। अब बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ। यहाँ पे अगर देखें तो क्वार्टरली रिजल्ट्स के ऊपर बात करते हैं, जहाँ पर आप देखेंगे क्वार्टरली वाइज कंपनी ने काफ़ी बेहतरीन परफॉर्म किया है तीनों ही पैरामीटर्स में, चाहे वो सेल्स के नंबर हो, ऑपरेटिंग प्रॉफिट के नंबर हो या फिर नेट प्रॉफिट के नंबर हो। लगातार आपको इनमें बढ़ोतरी देखने को मिल रहा है और काफ़ी अच्छे खासे परसेंटेज के साथ ही आपको सेल्स के नंबर्स में आपको जंप भी देखने को मिले हैं। वहीं बात करते हैं ईयरली के बेसिस पे, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी कंपनी ने काफ़ी बेहतरीन परफॉर्म किया है। इस साल के जो नंबर्स रहे हैं वो आपके पिछले साल के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन आपको यहाँ पर देखने को मिले हैं। ऑपरेटिंग प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट में भी कंपनी ने काफ़ी बेहतरीन परफॉर्म करके दिखाया है। साथ ही बात करते हैं कंपनी के sales and profit growth percentage के बारे में, तो जहां आप देखेंगे इनके प्रॉफिट ग्रोथ परसेंटेज में आपको लगातार गिरावट देखने को मिले हैं, तो वहीं पर आपके सेल्स ग्रोथ परसेंटेज जो है 17% से ये आपको 15% नजर आए थे, थोड़े से आपको गिरते हुए दिखे थे, लेकिन उतनी ही तेजी से वापस आपको ये एक साल में नंबर्स बढ़ते हुए दिखे हैं। 15 से सीधा आपके 38% तक का जंप नजर आ रहा है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए R O E and R O C E, तो आपके जो आर ओ ई परसेंटेज हैं वो आपके कहीं ना कहीं थोड़े से आप कह सकते हैं कि ठीक ठाक से आपको नजर आए हैं। वहीं आर ओ सी ई के जो परसेंटेज है वो काफ़ी बेहतरीन आपको नज़र आ रहे हैं, जबकि आपके तीन साल के मुकाबले यहाँ पर आपको डिक्लाइन देखने को मिले हैं दोनों ही परसेंटेज में। बट बहुत ज़्यादा मेजर चेंजेस नहीं है, बहुत हल्के फुल्के चेंजेस आपको माइनर चेंजेस देखने को मिले हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के ऊपर बात करें तो most of the holdings promoters ने ऑलरेडी अपने पास रखे हुए हैं। साथ ही पब्लिक की बात करेंगे 17% की होल्डिंग इनके पास है, 6% की होल्डिंग एफ I S के पास, तो वहीं पर डी I S के पास आपके 9% की होल्डिंग देखने को मिली है। प्रमोटर्स की बात करें किसी तरह की कोई प्लेजिंग फिलहाल तो इनके ऊपर नहीं है, जो कि एक और चीज़ यहाँ पे एड ऑन करती हुई नजर आई है। अभी तक जो भी चीज़ें हमने देखी है कहीं ना कहीं आपके कंपनी एक बेहतरीन कंपनी के तौर पे आपको मार्केट में काम करते हुए नजर आ रहे हैं, चाहे वो हम लोग रिटर्न के पैरामीटर के ऊपर बात करें, चाहे जिस तरीके से इन्होंने अभी अपने सेल्स जनरेट किए हैं या नेट प्रॉफिट जनरेट किया है, क्वार्टरली वाइज हो या फिर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हो, तो सारे ही पैरामीटर्स यहाँ पर आपको स्ट्रॉन्ग देखने को मिले हैं। स्टिल अगर आपको लगता है कुछ चीज़ें ऐसी है जो हमसे वीडियो में छूट गई है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में वो सारी चीज़ें बता सकते हैं ताकि बाकी व्यूअर्स के लिए ये थोड़े और ज़्यादा हेल्पफुल हो सके। अब बात करते हैं जो डी I S के 9% है उनमें से कौन-कौन से म्यूचुअल फंड है जो यहाँ पर आपको इन्वेस्टमेंट करते हुए नजर आए हैं। तो ये रहे आपके चार म्यूचुअल फंड, चारों आपके, दो आपके सुंदरम के तरफ से हैं, एक आपके एल एन टी एंड जो लास्ट है वो आपके टाटा के तरफ से। जरा इनके परसेंटेज के ऊपर भी नजर डालते हैं। जो सुंदरम इंफ्रास्ट्रक्चर के एडवांस्ड फंड डायरेक्ट ग्रोथ है उनके 3.43% के आसपास इन्वेस्टमेंट नजर आए हैं। एल एन टी इंफ्रास्ट्रक्चर के फंड डायरेक्ट ग्रोथ की बात करें 2.86% के साथ साथ नजर आएंगे। वहीं आपके सुंदरम के जो दूसरे हैं multi cap fund direct growth उनके 2.56% के आसपास इन्वेस्टमेंट है। And the last one is Tata retirement के savings fund progressive plan direct growth जिनके 2.39% के आसपास यहाँ इन्वेस्टमेंट नजर आए हैं। तो चारे, चारों ही जो म्यूचुअल फंड है आपके काफ़ी बेहतरीन म्यूचुअल फंड में से एक है। अब बात करते हैं चार्ट के ऊपर। यहाँ पर आप चार्ट में देखेंगे अच्छी खासी आपको रैली देखने को मिली थी। ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कि इनके जो 20 वीक ई एम है उसके ऊपर ये या उसी को सपोर्ट लेता हुआ, रिस्पेक्ट करता हुआ ये लगातार आपको बढ़ते हुए नजर आ रहा था, अप ट्रेंड में आपको नजर आ रहा था। लेकिन कुछ हफ्तों से अगर बात करें तो ये अपने 100 वीक ई एम ए को भी नीचे ब्रेक करके आपको देखने को मिल रहा होगा। तो यहाँ से अगर हम लोग बात करते हैं थोड़ा सा इसमें और आपको हो सकता है आने वाले टाइम में थोड़ा और अगर वीकनेस देखने को मिले तो 2000 के प्राइस से आपके लिए एक बेहतरीन मौका निकल के आता है, जहाँ से आप अपने इन्वेस्टमेंट के प्लान कर सकते हैं। अदरवाइज अभी फ़िलहाल भी ये आपके काफ़ी बेहतरीन सपोर्ट पे आपको मिलने वाला है, क्योंकि आप देखेंगे यहाँ से तीसरे टाइम तीसरे से चौथे टाइम आपको यहाँ से ये सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। तो काफ़ी ज़्यादा एक स्ट्रॉन्गेस्ट सपोर्ट यहाँ पर 2150 के प्राइस पे निकल के आता हुआ नजर आएगा। वहीं अगर वन डे के बेसिस पे बात करें तो ऑब्वियसली आपको ये सारे ही ईएमए, डे ईएमए के नीचे आपको ब्रेक करके जाता हुआ नजर आया है। थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि जो ट्रेंड है वो आपके थोड़ा नीचे की तरफ जा रहा है या फिर बियरिश आप इसको कह सकते हैं, लेकिन आपके लिए यहाँ से बेहतरीन मौका है। अगर आपको और थोड़े डिप में ये मिलते हैं तो आपके लिए बेहतरीन होगा कि आप वहाँ से थोड़ा और एक्यूमुलेशन कर सकते हैं, अदरवाइज आप यहाँ से बिल्कुल प्लान कर सकते हैं। बाकी इट्स योर कॉल कि आपको कब और कैसे इन्वेस्टमेंट करना है। साथ ही रिसर्च एनालिसिस के साथ आपको अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कनेक्ट करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। तो आई थिंक आज के वीडियो में हमने काफ़ी कुछ डिस्कस किया है। स्टिल अगर आपको टारगेट या सपोर्ट के बारे में कुछ भी पूछना है, आप हमें कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरीज डाल सकते हैं। कोशिश करेंगे जल्द से जल्द आपके जो क्वेरीज रहे हैं उनके रिवर्ट बैक करने की। चलिए मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द। तब तक के लिए thank you and take care.